हेलो फ्रेंद्स मै नेम इन्प आउट्पुटब और एरर इर को री डिर्येक्शिन और इंपूट ऑउट्पू और एरर को री डिर्येक्शिं उस्वी अफ्रिकुस अकशुय। तो उसके बारे में सीखेंगे. तो उससे पहले ैपैसा हमें यह पता होना चाहिए कि हम यहाँ हमें बात किसी कर रेंपूट और आउटप औरयर्यूस्थ यह तीन चीजों की बात कर रहे हैं. tässä यह तीन चीजों पे सारे रेर沒關係 पे होती है. अब ये तीन चीज़ों पर कैसे होती है, जैसे कि हमें पता है, पहले ये पता होना चाहिए, हमें की input क्या होता है, input मतलब की वो device जिससे आप input देते हैं, मतलब की input किस से दे रहे हैं, आप Linux पर तो keyboard से ही देंगे, जो भी हमारा keyboard होगा, हम उससे ही to command type करेंगे, वो input देंगे अपना हमें जो करवान है, और monitor पे हमें output मिली, और तीसरी चीज़ है, error, error मतलब या तो output सही होगी या उसमें error आएगा, तो error तो error है, फिर वो वो चीज़ error आगी, अगर जो भी होगा हमारा error, वही हमारा output में, जैसे input हमने यहां पे दिया, यहां पे example आप देख सके, ब्ल बात ही होती है, जैसे कि standard input हम इसको input कहते है, input को हम Linux में standard input कहते है, जो हम standard input दे रहे हैं, ठीक है, और shell हमारी bash होती है, या कोई भी आप लगा सकते CSH वगर, कोई भी shell होती है, तो उसकी दो ही तो चीज़ निकले, या आपने जो input दिया, तो उसकी output आएगी यहां पे, अग वो कहां से आ रहा है, सब कुछ input से आ रहा है, तो अब जो आप कहेंगे 0, 1, 2, यह मैंने क्यों लिखा, क्योंकि Linux सिस्टम पे, यह Linux को stream 0 से पहचानता है, मतलब वो तो standard input पहचानेगा नहीं हो, तो हम उसको stream 0 से ही पहचान करवाते हैं, और stream 1 से क्या पहचान करवाते हैं, आउटपुट की, stream 0 से standard input की, अब आप यह जरूर याद रख लेना दिमाग में, कि जहां पे बात हो stream 0, तो आप समझ जाना की standard input की बात हो रही है, और stream 1, मतलब 1 की जहां बात हो रही है, यह समझ जाना वहां पे output की बात हो रही है, और जहां पे अब आप देखोगी, error की, तो वहां पे stream 2, stream 2 किस चीज का होता है, error का, अब हम इसको redirect करते क्यों है, यह तो आपको तभी पता चलेगा, जब आगे की वीडियो में नहींगी, क्योंकि उसमें जब आपको में समझाऊंगा, एक एक topic पे वीडियो बताऊंगा, standard input पे तो आपको पता चलेगा, हमें इन आपको मेंटर पे आ रहे है, तो simple आई रहे, error भी आपको मेंटर पे आ रहे है, लेकिन हम इसको redirect करवाना, मतलब कि इसको change कर देना, इसकी direction गोर redirect कर देना, direction change कर देना, कि नहीं, आप चाते हो input keyboard से नाए, input तो किसी और file से आजए, output screen पे नाए, output चला जाए, किसी file पे, तो यही सब के लिए हम redirection operators वगरे, use करके हम redirect करवाते हैं, तो इसका main motive यह है, जैसे कि यह line कहरी है, कि input, output, redirection allow us to change where output goes, कि क्या करता है, कि output कहां जाएगी, वो हम change कर सकते हैं, और input कहां से आते हैं, वो भी हम change कर सकते हैं, तो normally क्या होता है, कि monitor पे हमें output मिलती है, और input हमार keyboard से आती है, तो हम redirection से इसको बहुत easily हम change कर सकते हैं, तो main motive हमारा यह है, और यह shell के लिए बहुत useful है, क्योंकि आप आपको पता चले का आगे जाके, कि input जैसे कि normal keyboard से ले रहे हैं, normally तो keyboard से ले रहे हैं, लागे लेकिन आप उसको file से भी ले सकते हैं, जब आप piping use करेंगे तो भी इसको बहुत use में आती है, यह redirection तो बहुत ही जादा useful चीज है, और यह basic fund अथा redirection का, मैं आपके लिए इस पे अलग video और इस पे अलग video बनाऊंगा,